Hello everybody, welcome to Ashish Singh Lectures. I am Madiha Khan, your friend who is here to help you with your English language. तो अभी देखो हमारा अब तक जो है चल रहा था सिंपल present टेंस, है ना। सिंपल present टेंस में हमने देखा कि भाई हाँ, जो काम वर्तमान में हो रहा है, है ना, ये चीज़ होती है हमारी सिंपल present टेंस में, ठीक है। तो ये हमारा था पहला टेंस जो हमने क्लियर कर लिया कि भाई सिंपल present टेंस में किस तरीके से सेंटेंसेस जो हैं Hindi to English और English to Hindi ट्रांसलेट किए जाते हैं, और ट्रिक भी तुम्हें समझ आ गई है कि भाई, और वो जो ट्रिक है ना वो सिर्फ सिंपल present टेंस के लिए नहीं है, वो ट्रिक किसी भी English सेंटेंस को, हिंदी सेंटेंस को English में ट्रांसलेट करने के लिए काम आती है। बट कहीं कहीं पे जैसे हम हिंदी में हमारा सेंस यूज़ कर रहे थे वैसे ही हमें English में भी हमारा सेंस यूज़ करना होता है, क्योंकि हम English को एज अ लैंग्वेज पढ़ रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। उसको हम सब्जेक्ट की तरह नहीं पढ़ रहे हैं कि हमें रटना है या कुछ करना है, हमें यहाँ समझनी है चीज़ें। क्लियर हो गया यहाँ तक? हमें हमने सिंपल present टेंस को काफ़ी हद तक क्लियर किया। उसके अलावा भी कोई डाउट है बच्चों तो तुम पूछो मुझसे, अगर कुछ होगा, कुछ बचेगा या कुछ है जो तुम्हें नहीं आ रहा है या कुछ ऐड करना है उसमें, तो हम दोबारा से एक और क्लास में उस चीज़ को क्लियर कर लेंगे। क्लियर? यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है मेरे हिसाब से अब बच्चों को, ठीक है। तो भाई अब आज क्या है, देखो आज हम करने वाले हैं सेकंड टेंस। सेकंड टेंस कौन सा है हमारा? Present कंटीन्यूअस, ठीक है। Present continuous tense, present continuous, continuous से तुम्हें समझ आ जाएगा जो चल रहा है, अभी भी हो रहा है जो काम, ठीक है। Present कंटीन्यूअस जो अभी भी हो रहा है, है ना, अभी भी कंटिन्यू हो रहा है, ठीक है। इसका स्ट्रक्चर क्या होता है? सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के साथ अब तुम्हारा इज लगता है या फिर एम लगता है या फिर आर लगता है, और वर्ब की फिफ्थ फोर्थ फॉर्म लगती है। जैसे देखो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म अगर गो है, है ना, और यहाँ पे हमने फिफ्थ फॉर्म देखी थी गोज होती है, है ना, तो वर्ब की फोर्थ फॉर्म क्या होती है? गोइंग। इस गो की फोर्थ फॉर्म क्या है? गोइंग, मतलब कंटिन्यूस, अभी भी चल रहा है काम, है ना। अब यहाँ पे देखो इज एम आर जो है वो मैं तुम्हें अभी समझाऊंगी कि इस का भी यूज होता है, एम का भी यूज होता है और आर का भी यूज होता है। वैसे मैं तुम्हें लास्ट लेक्चर में समझा चुकी हूँ, लास्ट क्लास में, कि इस का भी यूज करते हैं हम, आर का भी यूज करते हैं, एम का भी यूज करते हैं। वो इसलिए समझा रही थी ताकि हम जब आज नया वाला टेंस हमारा स्टार्ट करें तो तुम्हें दिक्कत ना हो, ठीक है। तो स्ट्रक्चर में क्या होता है, स्ट्रक्चर में सबसे पहले आपका सब्जेक्ट आता है इसके, है ना, कि भाई कौन है, किसके द्वारा काम हो रहा है। फिर आपका सब्जेक्ट इज, एम या आर में से कुछ लगता है साथ में ऑक्सिलरी वर्ब। फिर आपका उसके बाद वर्ब का फोर्थ फॉर्म लगता है, मतलब I N G, जेरेंट वाला जो फॉर्म होता है, जेरेंट पढ़े ना हमने, वो वाला जो फॉर्म होता है वो, और फिर आपका जो भी बाकी का सेंटेंस है या ऑब्जेक्ट है फिर आप वो लिखोगे। क्लियर? और क्लियर समझ लो यहाँ पर।
ठीक है, जैसे अगर हमारा सब्जेक्ट है आई, ठीक है, आई मैं, है ना, तो उसमें ऑक्सिलरी वर्ब लगाओगे आप एम। ये मैं अफर्मेटिव के लिए बता रही हूँ, पहले जो पॉजिटिव सेंटेंसेस हैं उसके लिए बता रही हूँ, ठीक है। ये तीनों जो हैं ये हैं पॉजिटिव, ठीक है, फिर ये तीनों जो हैं ये है नेगेटिव, और फिर ये होते हैं हमारे इंट्रोगेटिव क्वेश्चन मार्क वाले, ठीक है। तो पॉजिटिव सेंटेंस में अगर आपका सब्जेक्ट आई है तो आप ऑक्सिलरी वर्ब क्या लगाओगे, एम, ठीक है, एम लगेगा। और फिर आपका वर्ब का फोर्थ फॉर्म, जैसे ड्रिंक है तो ड्रिंक का फोर्थ फॉर्म क्या हो जाएगा, ड्रिंकिंग। बस आई एन जी लगाना है तो आपका वर्ब का फर्स्ट फॉर्म से फोर्थ फॉर्म बन जाता है, बस आई एन जी लगाते ही, ठीक है। और फिर उसके बाद जो भी आपका आगे ऑब्जेक्ट है, जैसे आई एम ड्रिंकिंग कॉफी, मैं कॉफी पी रहा हूँ, ठीक है। अभी तक हम पहले देख रहे थे पसंद है, पीता है, पीती है, है ना, लेकिन अब हम कंटिन्यूस में बात कर रहे हैं, कंटिन्यू चल रही है चीज़, मतलब अभी भी हो रहा है। तो आई एम ड्रिंकिंग कॉफ़ी, मैं अभी भी कॉफ़ी पी रही हूँ, मैं कॉफ़ी पी रही हूँ, ठीक है। अब अगर हमारे आ जाता है वी यू दे, ठीक है, वी यू या दे आ जाता है, तब हम क्या यूज करते हैं, आर, है ना। आप देखो ये क्या सब प्रोनाउन है, है ना। अगर यहाँ पे वी की जगह कोई दो लोग होते, है ना, जैसे रवि एंड सनी आर, ठीक है, Ravi and Sunny are playing, Ravi and Sunny are playing, Ravi और सनी खेल रहे हैं, है ना। तो हम उसकी जगह वी भी लिख सकते हैं, अगर एक मैं ही हूँ और एक कोई दूसरा है तो वो प्रोनाउन वाली चीज़ है, मतलब यहाँ पर, है ना। फिर यू दे, दे एक से ज़्यादा लोग हैं तो भी हम आर यूज़ करते हैं, बाकी वही का वही रहता है। वैसे अगर ही शी या किसी का नाम है तो इज लगाओगे, ठीक है। आप अगर सिंगुलर है प्लूरल चीज़ आ जाती है, अगर सिंगुलर है तो इज लगता है, प्लूरल है तो आर लगता है। ये भी क्लियर हो गया यहाँ पर। ये थे हमारे अफर्मेटिव। अब नेगेटिव सेंटेंस में क्या हो जाता है हमारा, नेगेटिव सेंटेंस में आप जो है साथ में क्या यूज करते हो, नॉट. एम आर इज वगैरह वही रहेगा, बस नॉट लगेगा, ठीक है। और वैसे ही जैसे कि इंट्रोगेटिव में हमारे सिंपल present में क्या हो रहा था, डज और डू आगे जा रहा था, है ना, वैसे ही यहाँ पर भी इज एम आर जो है आगे चले जाएगा, फिर आपका सब्जेक्ट आता है और फिर बाकी का आपका जो भी सेंटेंस है वो क्वेश्चन मार्क। क्लियर हो गया यहाँ पे इतनी चीज, देख लो एक बार जल्दी से, है ना। यहाँ पे कुछ नहीं हो रहा है, बस इज एम आर यूज हो रहा है और उसके अलावा क्या हो रहा है, वर्ब की अब फोर्थ फॉर्म लग रही है। देख लो जल्दी से, फिर आगे चलेंगे हम, ठीक है। नीचे देखो अफर्मेटिव, नेगेटिव और इंट्रोगेटिव की पूरे पूरा स्ट्रक्चर भी लिखा है मैंने, तुम्हें वहां समझ आ जाएगा और अच्छे से।
चलें आगे, है ना। यहाँ देखो अफर्मेटिव का स्ट्रक्चर, सब्जेक्ट, फिर सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग इज, एम या आर आएगा। जैसे अगर आई है तो एम, वी यू दे है तो आर, ही या शी है तो इज, फिर वर्ब का फोर्थ फॉर्म मतलब आई एन जी लग जाएगा और फिर सिंपल तुम्हारा ऑब्जेक्ट आ जाएगा। वैसे नेगेटिव है तो पूरा वैसे ही रहेगा, बस नॉट जुड़ जाएगा साथ में, और इंट्रोगेटिव है तो इज एम आर आगे आगे सब्जेक्ट, फिर वर्ब का फोर्थ फॉर्म और फिर ऑब्जेक्ट और क्वेश्चन मार्क। क्लियर है यहाँ तक, है ना, यहाँ कोई दिक्कत नहीं है। अब सेंटेंस स्टार्ट करते हैं हम, ठीक है। अब हम जैसे पहले हमने क्या किया था, English to Hindi ट्रांसलेट किए थे सिंपल present टेंस में भी, वैसे ही हम यहाँ भी करेंगे। यहाँ भी हम पहले English to Hindi translation ही करेंगे ताकि आपकी ये स्किल अच्छे से डेवलप हो जाए, है ना। चलो अब ट्रिक दोबारा से याद रख लो। ट्रिक काम कब आती है, जब Hindi to English translation होता है। Hindi to English translation में सबसे पहले आप सब्जेक्ट ढूंढते हो कि भाई किसके द्वारा या कौन कर रहा है, सब्जेक्ट लिखोगे। सब्जेक्ट के बाद वर्ब की क्रिया क्या हो रही है या क्या कर रहा है या क्या हो रहा है वो लिखोगे। फिर बाकी का जो भी सेंटेंस है वो रिवर्स ऑर्डर में, ठीक है, ऐसे करके आप ट्रांसलेट करते हो। Is that clear? अब चलो फर्स्ट देखो, the boys are playing in the ground. The boys, the boys लड़के। अब देखो यहाँ पर सिंगुलर, अ, प्लूरल है इसलिए यहाँ पे क्या है, आर, एक से ज्यादा लड़के हैं ना इसलिए आर लगाया हमने। तो लड़के are playing in the ground, ground मैदान, लड़के मैदान में, इन दी ग्राउंड मैदान में, प्लेइंग खेल रहे हैं। देखो अभी भी कंटिन्यू चल रहा है, अभी भी खेल ही रहे हैं, इसलिए आईएनजी लगा हुआ है, ठीक है, खेल रहे हैं, ठीक है, आईएनजी था इसलिए अभी भी कंटिन्यू चल रही है बात और कंटिन्यू खेल रहे हैं। क्लियर हो गया? लड़के मैदान में खेल रहे हैं, क्योंकि हमने प्लेइंग लिखा है, क्योंकि वर्ब का यहाँ पे फोर्थ फॉर्म है, इसलिए क्या हो रहा है यहाँ पर, खेल रहे हैं। समझ आ गई इतनी चीज? सेकंड देखो, the vehicles are running on the way. The vehicles are running on the way. Vehicles वाहन है ना, वाहन, व्हीकल्स वाहन को ही कहते हैं। ऑन द वे रास्ते पर, रास्ते पर, रनिंग, आर रनिंग, चल रहे हैं, अभी भी चल रहे हैं क्योंकि I N G है तो चल रहे हैं, ठीक है। और मैं रहे हैं क्यों लिख रही हूँ, क्योंकि यहाँ पे आर लिखा है, एक से ज्यादा वाहन चल रहे हैं, है ना, समझ आ गई। अगर यहाँ एक ही वाहन होता तो क्या लिखा होता, the vehicle is running on the way, वाहन रास्ते पर चल रहा है। समझ आ गया इज और आर का क्या कॉन्सेप्ट है यहाँ पर, क्लियर हो गया इज कब लगता है और आर कब लगता है। चलो नेक्स्ट देखो, my sister is arriving tomorrow. My sister मेरी बहन, माय सिस्टर मेरी बहन। अब देखो मैंने तुम्हें बताया था कि जब ही या शी आ जाए या किसी का नाम आ जाए तो हम इज यूज करेंगे, है ना। यहाँ माय सिस्टर की जगह हो सकता था मेरी बहन का रियल में नाम लिख देती मैं, तो भी इज आता है ना। तो मैं, मेरी बहन is arriving tomorrow, is arriving tomorrow, arriving tomorrow, tomorrow मतलब कल, अराइविंग आ रही है, अराइविंग वर्ब की फोर्थ फॉर्म है मतलब आ रही है, ठीक है, समझ आ गया। यहाँ पे हम वर्ब की फोर्थ फॉर्म के हिसाब से लिख रहे हैं, आ रही है, जा रहे हैं, चल रहे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं, ये जो चीजें ये वर्ब की फोर्थ फॉर्म आईएनजी की वजह से आ रही है, ठीक है। We are going to Kathmandu next month. हम, वी आर, अब देखो वी के साथ आर आता है, हम कब, नेक्स्ट मंथ, अगले महीने, कहाँ, काठमांडू, गोइंग जा रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ कंफ्यूज मत होना कि मैम ये तो future में है, अभी तो अगले महीने जा रहे हैं, तो ये तो future होगा। लेकिन अगर ये future होता तो यहाँ लिखा होता वी विल, ठीक है, वी विल, ठीक है, क्लियर। इसलिए हम यहाँ पे इसको present कंटिन्यूअस में ही डालेंगे क्योंकि यहाँ गोइंग आ रहा है, क्लियर, आर आ रहा है और वर्ब का फोर्थ फॉर्म आ रहा है, इसीलिए, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ गोइंग से सेंस नहीं है, यहाँ पर आर भी आ रहा है, इसलिए ये कहाँ पर है ध्यान रखना है, इज एम आर आ रहा है तभी ये present कंटिन्यूअस है, ठीक है, क्योंकि वर्ब की फोर्थ फॉर्म तो आगे भी यूज होगी, past में भी यूज होगी, future में भी यूज होगी, है ना। तो यहाँ पे क्लियर रखनी है तुम्हें ये बात कि जो मेन फोकस है वो किस वजह से पड़ रहा है, कॉन्सेप्ट जो क्लियर हो रहा है वो किस वजह से क्लियर हो रहा है, इज एम आर की वजह से, इज एम आर की वजह से हो रहा है, ठीक है, इज एम आर है ना। अगर यहाँ पे past में बात हो रही थी तो इसकी जगह क्या लिखते हैं हम, वॉज, आर की जगह क्या लिखते हैं, वर, है ना।
है ना, पता है ना ये चीज। तो यहाँ पे इज एम आर पे ध्यान देना है, इज एम आर पे ध्यान दोगे तभी पता चलेगा कि हाँ present टेंस की बात हो रही है, और साथ में वर्ब की फोर्थ फॉर्म आ रही है, इसलिए ये present कंटीन्यूअस है, ठीक है। वर्ब की fourth form plus is am are जाके ही तुम्हें पता चलेगा कि ये present कंटीन्यूअस है, क्योंकि past कंटीन्यूअस भी पढ़ेंगे हम और future कंटीन्यूअस भी पढ़ेंगे, उसमें भी वर्ब की फोर्थ फॉर्म आएगी, लेकिन साथ में इज एम आर की जगह past कंटीन्यूअस में क्या आ जाएगा, वॉज और वर। क्लियर, समझ आ रहा है? इसलिए सिर्फ वर्ब की फॉर्म पे ध्यान नहीं रखना, ऑक्सिलरी वर्ब भी ध्यान रहना चाहिए, जैसे कि डू और डज, सिंपल present में डू और डज भी याद रखना जरूरी है। क्लियर? सिर्फ वर्ब की फॉर्म से कुछ नहीं होगा, वर्ब की फॉर्म के साथ साथ ऑक्सिलरी वर्ब भी उतनी ही इंपॉर्टेंस रखता है। ऑक्सिलरी वर्ब ही तुम्हें बताएगा कि तुम कौन से टेंस में बात कर रहे हो। समझ आ गई इतनी बात? क्लियर हो गया? इसलिए यहाँ पे इज एम आर पे ध्यान देना और वर्ब की फोर्थ फॉर्म साथ लग रही है तो present कंटीन्यूअस है, इज एम आर की वजह से ही present कंटीन्यूअस है ये, ठीक है। क्लियर? यहाँ तक समझ आ गया? देख लो फिर आगे चलेंगे। चलो आगे चलें। The climate of the world is altering, देखो इज आ रहा है वापस, है ना, इसलिए तुम्हें पता चल रहा है कि present में बात हो रही है, ठीक है। तो क्लाइमेट कहाँ का? दुनिया का। तो दुनिया, क्लाइमेट को जलवायु लिख सकते हैं हम, दुनिया की जलवायु इज ऑल्टरिंग, ऑल्टरिंग का मतलब बदलना, और इज ऑल्टरिंग लिखा है तो बदल रही है। कोई भी चीज ऑल्टर करना मतलब बदलना है ना। तो क्लाइमेट जलवायु कहाँ की? दुनिया की, वर्ल्ड की। तो दुनिया की जलवायु बदल रही है। समझ आ गया? नेक्स्ट देखो, the pollution in Kathmandu valley is increasing day by day. The pollution in Kathmandu valley, तो कहाँ पर? काठमांडू वैली, वैली घाटी, ठीक है। तो क्या लिखा मैंने यहाँ पर? काठमांडू घाटी, वैली घाटी, है ना। तो काठमांडू घाटी में क्या हो रहा है? पॉल्यूशन, है ना। पॉल्यूशन को क्या बोलोगे? प्रदूषण। तो काठमांडू घाटी में पॉल्यूशन, पॉल्यूशन प्रदूषण, Is increasing day by day, is increasing day by day. तो दिन ब दिन, डे बाय डे, दिन ब दिन क्या हो रहा है? इंक्रीजिंग, बढ़ता जा रहा है। तो प्रदूषण दिन ब दिन इज इंक्रीजिंग, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। ठीक है। The pollution in Kathmandu valley, Kathmandu घाटी में प्रदूषण is increasing day by day, तो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। इज इंक्रीजिंग की वजह से हमने लिखा है बढ़ता जा रहा है। समझ आ गया है ना? इजी है। नेक्स्ट देखो, my health is getting worst. My health, मेरी तबीयत या, या मेरा स्वास्थ्य, चलो हेल्थ प्रॉपर लिटरल मीनिंग से लिखते हैं, मेरा स्वास्थ्य, स्वास्थ्य ही होता है ना। माय हेल्थ, मेरा स्वास्थ्य, फिर क्या है? Is getting worse, is getting worse, getting मतलब लगातार बिगड़ता जा रहा है, तो लगातार, या तबीयत भी लिख सकते हो, ठीक है, बिगड़ता जा रहा है। इसकी जगह तुम मेरी तबीयत लगातार बिगड़ती जा रही है भी लिख सकते हो, ठीक है, लेकिन मैं बिल्कुल लिटरल मीनिंग के हिसाब से लिख रही हूँ, तो हेल्थ होता है आपका स्वास्थ्य, है ना। It is getting older, it is getting older, is it is getting older. It ये इज है इसलिए ये है, ठीक है, एक के लिए आ रहा है, ये बूढ़ा होता जा रहा है, बूढ़ा होता जा, इधर। अच्छा, इट कब यूज करते हैं हम? देखो इट दो चीजों के लिए यूज होता है, या तो कोई थिंग हो या फिर कोई एनिमल, ठीक है। यहाँ पे लिख लो, इट हम कब कब यूज करते हैं? अगर कोई थिंग हो, मतलब कोई चीज हो, या फिर कोई एनिमल हो, जानवर हो। तो हो सकता है यहाँ पे हम किसी डॉग वगैरह की बात कर रहे हैं कि भाई ये जो डॉग है ये बूढ़ा होता जा रहा है, तो इसको अगर हम इट, उसका जो डॉग है उसका अगर हम नाउन से प्रोनाउन में कन्वर्ट करेंगे तो हम क्या बोलेंगे? इट इज गेटिंग ओल्डर, ठीक है। क्लियर हो गया यहाँ पे, ये चीज़ भी समझ आ गई। इट किसके लिए यूज करते हैं? इट हम यूज करते हैं जब कोई चीज़ लिखी हो या फिर कोई जानवर के बारे में बात हो रही हो, तो उसका प्रोनाउन क्या आता है? इट। देखो फिर आगे चलें।
ठीक है, नेक्स्ट देखो, I am reading a book of Shakespeare. I am, मैं, ठीक है, I am मैं, और एम से पता चल रहा है कि हाँ ये present continuous में जाएगा, एम रीडिंग से मैं किसकी, शेक्सपियर, शेक्सपियर की किताब एम रीडिंग पढ़ रहा हूँ, की किताब पढ़ रहा हूँ, रीडिंग तो पढ़ रहा हूँ, ठीक है। तो I am reading से तुमने क्या निकाला, मैं पढ़ रहा हूँ। A book of Shakespeare, Shakespeare की किताब। तो तुम्हारा जब सेंस लगा के सेंटेंस बनाओगे तो क्या बनेगा, मैं शेक्सपियर की किताब पढ़ रहा हूँ, है ना। तो ये तुम सेंस लगा रहे हो यहाँ पे अपना। I am writing a book on grammar. I am writing, मैं लिख रहा हूँ, किस पर किताब, किस पर किताब, grammar पर। तो यहाँ पे मैं क्या लिखूंगी, मैं grammar पर, तो व्याकरण पर, व्याकरण पर किताब या पुस्तक जो लिखना चाहो, किताब लिख रहा हूँ या लिख रही हूँ, तुम अपने हिसाब से लिख सकते हो यहाँ पे, है ना। चलो मैं लिख रही हूँ लिख देती हूँ, ठीक है, समझ आ गया इस तरीके से। लुक he is coming, देखो, लुक देखो, he is coming, तो लुक का क्या हुआ, देखो, ही is coming, ही वह, is coming here, वह यहाँ आ रहा है। क्योंकि देखो अगर इस सेंटेंस के साथ सुनाओगे तो क्या होगा, वह आ रहा है यहाँ, तो तुम्हें पता है कि कोई सेंस नहीं बना, तो तुमने थोड़ा सा सेंटेंस को आगे पीछे करा और क्या लिखा, वह यहाँ आ रहा है। समझ आ गई बात, है ना। इस तरीके से सिंपल लिखना है। Hurry up, the bus is leaving. Hurry up, hurry up कब बोलते हैं हम, जब हम किसी को बोलते हैं जल्दी करो, जल्दी करो। The bus is leaving, बस रवाना हो रही है।
ठीक है, हरी अप, जल्दी करो, द बस इज लीविंग, तो बस रवाना हो रही है। समझ आ गया? अब नेक्स्ट देखो, do not make a noise, do not make a noise, शोर मत मचाओ। ठीक है, शोर मत मचाओ। अब तुम बोलो कि मैम ये वाला कैसा आया, तो देखो यहाँ पे क्या हुआ है कि भाई बच्चे जो हैं कंटिन्यू शोर मचा ही रहे थे, तो उस पर टीचर ने बोला कि do not make a noise, है ना, शोर मत मचाओ। ठीक है, इस तरीके से। नेक्स्ट देखो, they are walking on the road, they are, वे, ठीक है, दे आर तो वे क्या कर रहे हैं, वॉकिंग ऑन द रोड। अब वॉकिंग ऑन द रोड का मतलब तो क्या हुआ, चल रहे हैं रोड पर, लेकिन तुम्हें पता है कि यहाँ सेंस नहीं लग रहा, तो तुमने क्या लिखा सही करके इसको, वह रोड पर चल रहे हैं, सड़क पर चल रहे हैं। ठीक है, इस तरीके से। He is still sitting under the tree, he is still sitting, ठीक है, he is still, he is still का मतलब वह अभी भी, ठीक है, वह अभी भी, स्टिल का मतलब वो अभी तक भी वही है, तो वह अभी भी, सिटिंग अंदर अंडर द ट्री, बैठा है ट्री के नीचे, तो इसको सही करके क्या लिखोगे, पेड़ के नीचे बैठा है, पेड़ के नीचे बैठा हुआ है। आया समझ? अभी भी, ठीक है, स्टिल लिखा है, अभी भी मतलब वो काम अभी भी हो रहा है ना, इसलिए तो वह अभी भी पेड़ के नीचे बैठा हुआ है, ठीक है, या बैठा है, दोनों लिख सकते हो। नेक्स्ट देखो, you are not sleeping now, you are not sleeping now, तो यू आर नॉट, तुम, नाउ अभी, तुम अभी नहीं सो रहे हो तो सो नहीं रहे हो। देखो खुद हमारा सेंस हमें बोलता है कि नहीं, थोड़ा सा सेंटेंस को तुम खुद करेक्ट कर लो, है ना। सो नहीं रहे हो, तुम अभी सो नहीं रहे हो, you are not sleeping now. तो यहाँ पे देखो यू के साथ क्या यूज किया हमने, आर, जबकि यू तो एक बंदे के लिए बोला जाता है, तो वैसे ही आई के साथ एम यूज होता है, ठीक है, इज नहीं यूज होता। तो ये कुछ छोटी छोटी चीजें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। क्लियर? नेक्स्ट देखो, they have been arguing, they have been arguing, तो वह, चलो इसको हैव बीन हटा के आर कर लो तुम। दे आर आर्गुइंग, वह बहस कर रहे हैं, वह बहस कर रहे हैं, ठीक है। You see I am eating, you see I am eating, तुम देखते हो मैं खाना खा रहा हूँ, मैं खा रहा हूँ, ठीक है, तुम देखते हो मैं खा रहा हूँ, आई एम ईटिंग, मैं खा रहा हूँ, ठीक है। तो ये हो गया तुम्हारा present continuous. क्लियर? नेक्स्ट देखो, my mother is coming home, my mother is coming home, my mother मेरी माँ, ठीक है, मेरी माँ, मेरी माँ इज कमिंग आ रही है, होम घर। तो सही सेंटेंस क्या बना, मेरी माँ घर आ रही हैं, ठीक है। और हैं के साथ बिंदी लगेगी क्योंकि हम रिस्पेक्टफुली होके बात करते हैं तो हम बिंदी लगाते हैं। What are you doing now, what are you doing now, you तुम, व्हाट क्या, अच्छा नाउ भी है तो तुम अभी क्या कर रहे हो, तुम अभी क्या कर रहे हो और क्वेश्चन मार्क। देखा मैंने कहा था ना, जैसे ये व्हाट वाई ये वाले आते हैं तो वो आगे लग जाते हैं, फिर आर इज जो भी होता है वो भी आगे लगता है, फिर तुम्हारा सब्जेक्ट आता है, है ना। तो यहाँ पे देखो वही वाली चीज हुई है इंट्रोगेटिव में, समझ आ गया। नेक्स्ट देखो, the fans are shouting with joy. The fans are shouting with joy. Fans प्रशंसक, विद जॉय खुशी से। फैंस भी लिख सकते हो तुम, बट हम प्रॉपर हिंदी में लिखेंगे तो प्रशंसक खुशी से, शाउटिंग चिल्ला रहे हैं, प्रशंसक खुशी से चिल्ला रहे हैं। The fans are shouting with joy. ठीक है, नेक्स्ट देखो, he is not working very hard. He is not working very hard. वह, वह is not working very hard. वह मेहनत से, नॉट वर्किंग काम नहीं कर रहा है, वह मेहनत से काम नहीं कर रहा है। ठीक है, वह मेहनत से काम नहीं कर रहा है, है ना। I am not watching TV right now. I am not, मैं, राइट नाउ अभी, नॉट वॉचिंग टीवी नहीं देख रहा टीवी, तो मैं अभी टीवी नहीं देख रहा हूँ, देख रहा हूँ। ठीक है, मैं अभी टीवी नहीं देख रहा हूँ। समझ आ गया? देखो एक बार, चलो। Children are playing in the park. Children बच्चे, पता है ना, चिल्ड्रंस नहीं होता, सिंगुलर फॉर्म क्या होती है? चाइल्ड, बच्चा, और उसकी प्लूरल फॉर्म क्या होती है? चिल्ड्रन। कभी भी चिल्ड्रंस नहीं लिखना, रॉन्ग हो जाएगा। ठीक है, चिल्ड्रन बच्चे, कहाँ? इन दी पार्क, पार्क में, आर प्लेइंग खेल रहे हैं, ठीक है, बच्चे पार्क में खेल रहे हैं। What is Mister Samuel doing? देखो यहाँ पे वापस व्हाट, फिर इज आगे आ गया, फिर सब्जेक्ट आया, फिर वो ऑब्जेक्ट आया, फिर क्वेश्चन मार्क। इंट्रोगेटिव में ऐसे ही होता है। तो इसको लेकिन लिखोगे तो क्या लिखोगे? मिस्टर सैमुअल क्या कर रहे हैं और क्वेश्चन मार्क। मिस्टर सैमुअल क्या कर रहे हैं? What is Mister Samuel doing? ठीक है, नेक्स्ट क्या है? The company is doing well this year. ठीक है, the company is doing well this year. तो कंपनी दिस ईयर, इस साल, इज डूइंग वेल, अच्छा कर रही है, है ना, अच्छा कर रही है, कंपनी इस साल अच्छा कर रही है। Birds are chirping in the trees. Chirping चहचहाना, तो पक्षी पेड़ पर, पेड़ों पर, ठीक है, ट्रीज है तो पेड़ों पर चहचहा रहे हैं, रहे हैं, बर्ड्स हैं इसलिए रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखो, we are printing a new book. We are, हम क्या कर रहे हैं? प्रिंट कर रहे हैं नई बुक। तो हम, देखो आ बुक है तो हम एक न्यू बुक है तो नई किताब, हम एक नई किताब प्रिंट करना, छापना है ना, तो छाप रहे हैं।
ठीक है, हम एक नई किताब छाप रहे हैं, देख लो, फिर आगे चलेंगे नेक्स्ट। चलें आगे। You look sad, why are you crying. ठीक है, you look sad, आप उदास लग रहे हो, आप उदास लगते हो। Why are you crying, आप क्यों रो रहे हो। ठीक है, आप क्यों रो रहे हो, आप उदास लगते हो, आप क्यों रो रहे हो, है ना, क्योंकि you look sad लिखा है। ठीक है, मतलब पहला जो सेंटेंस है वो किसमें है, सिंपल present में है, और फिर उसके आगे वाला जो सेंटेंस है वो present continuous में। समझ आ गया? नेक्स्ट क्या है, she is playing football. She is, वह खेल रही है फुटबॉल, तो क्या लिखोगे, वह फुटबॉल खेल रही है, खेल रही है। ठीक है, people are waiting for the plane to take off. People are waiting, people लोग इंतजार कर रहे हैं प्लेन के उड़ने का, तो लोग प्लेन लिख दूं, प्लेन ही लिख दूं या वो लिखूं विमान, है ना, विमान लिख दो तो चलो, लोग विमान के उड़ने का इंतजार कर रहे हैं।
इंतजार कर रहे हैं। आ गया समझ किस तरीके से आप अपना सेंस यूज करके सेंटेंस को थोड़ा सा इधर उधर करके सही लिख रहे हो, वैसा ही English में करना है, है ना। She is not going with you, she is not going with you, वह नहीं जा रही तुम्हारे साथ। तो इसको करेक्ट फॉर्म में कैसे लिखेंगे? वह तुम्हारे साथ नहीं जा रही है, वह तुम्हारे साथ नहीं जा रही है। She is not going with you. I am going to the doctor right now. I am, मैं, मैं, राइट नाउ अभी, गोइंग जा रहा हूँ डॉक्टर के पास, तो मैं अभी डॉक्टर के पास जा रहा हूँ, जा रहा हूँ या जा रही हूँ तुम लिख सकते हो उस हिसाब से, क्योंकि आई लिखा है। ही और शी होता तो तुम्हें वही लिखना पड़ता पर्टिकुलर, है ना। सही है, समझ आ रहा है? ठीक है, जब भी I am है तो आप लिख सकते हो, ठीक है, वहां पे कुछ नहीं पूछा है आपसे जेंडर, लेकिन अगर ही और शी लिखा है तो ही लिखा है तब तो लड़के का ही लिखना पड़ेगा और शी लिखा है तो लड़की का ही लिखना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन आई लिखा है तो आप अपने हिसाब से लिख सकते हो, खुद पर लेकर लिख सकते हो, ठीक है। ये क्लियर हो गया यहाँ तक? कोई कंफ्यूजन तो नहीं है ना? क्लियर हो गया? चले आगे, चलो नेक्स्ट देखो। I am not giving it back to you. I am, मैं, बैक टू you, तुम्हें, इट, ये, आ, मैं तुम्हें ये वापस नहीं दे रही हूँ या दे रहा हूँ। बैक वापस, वापस नहीं दे रही हूँ या दे रहा हूँ, ठीक है, मैं तुम्हें यह वापस नहीं दे रही हूँ।
इसे ये जो लिखना चाहो, ठीक है। Many workers are participating in sports. Many workers are participating in sports. तो many workers, कई कार्यकर्ता, are participating in sports, are participating in sports, तो स्पोर्ट्स खेलों में, क्योंकि स्पोर्ट्स लिखा है तो खेलों, भाग ले रहे हैं, पार्टिसिपेट करना भाग लेना, तो भाग ले रहे हैं, ठीक है। You are not doing that, right? You are not doing that, right? ठीक है, तो तुमने क्या लिखा इसका, आप या तुम, है ना, आप ये नहीं कर रहे हैं, है ना, राइट मतलब है ना, ठीक है। इस तरीके से लिखोगे, you are not doing that, आप ये नहीं कर रहे हैं, राइट, है ना, इस तरीके से आप लिखोगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्या है, I am driving right now, see you later. I am driving right now, मैं अभी, और ड्राइविंग है तो मैंने बताया था कार की बात होती है, तो मैं अभी गाड़ी चला रहा हूँ या कार चला रहा हूँ, बाद में मिलते हैं, सी यू लेटर, बाद में मिलते हैं, बाद में मिलते हैं, ठीक है। मैं अभी गाड़ी चला रहा हूँ, I am driving right now, see you later, बाद में मिलते हैं, They are playing basketball, they are, way, are playing basketball, way basketball खेल रहे हैं।
ठीक है, वह बास्केटबॉल खेल रहे हैं। कोई कंफ्यूजन तो नहीं है अभी तक? जो भी डाउट है, जो भी प्रॉब्लम है, कमेंट सेक्शन में लिखो, मुझसे पूछ लो, है ना। जो भी यहाँ पे क्लियर नहीं हो पा रहा है, अगर वैसे तो होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि अभी तो हम English to Hindi कर रहे हैं तो काफ़ी ईजी है English to Hindi करना, है ना। दिक्कत कहाँ आती है बच्चों को, Hindi to English translation में आती है, वो भी मैं अच्छे से क्लियर कराती चलूँगी, है ना। अभी यहाँ तक तो क्लियर है, ठीक है, चलें आगे। The bus is coming, be quick. The bus is coming, be quick. तो the bus is coming मतलब बस आ रही है, बस आ रही है, जल्दी करो, बी क्विक जल्दी करो, ठीक है, बस आ रही है, जल्दी करो। I am meeting some friends after work. I am, मैं, आफ्टर वर्क काम के बाद, सम फ्रेंड्स कुछ दोस्तों से, मीटिंग मिल रहा हूँ, मिल रहा हूँ, ठीक है। तो इतने सेंटेंसेस आज के लिए I guess enough हैं तुम लोगों के लिए। इनको अच्छे से समझो, है ना, जो भी अच्छे से देखो एक बार, इसको अच्छे से समझोगे ना, मुझे नहीं लगता कि तुम्हें दोबारा समझने की ज़रूरत है, क्योंकि हिंदी हमारी मातृभाषा है, हिंदी हम बचपन से सीखते हैं, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, बोलते आ रहे हैं, तो हमें हर चीज़ पता है English के बारे में और हम कॉन्फिडेंट हैं हमारी इस लैंग्वेज को लेकर, है ना। तो हमें पता है कि हमें थोड़ा सा अगर सेंटेंस को जो है तोड़ मरोड़ करके लिखना पड़ेगा तो भी चलेगा, हमारा सेंस बनना चाहिए, क्योंकि सेंटेंस का मतलब ही यही होता है कि ग्रुप ऑफ वर्ड्स जो है वो सेंस बनाए, है ना। तो ये काम हम जब हिंदी में वाक्य लिखते हैं तो बहुत अच्छे से कर लेते हैं, लेकिन हमें प्रॉब्लम आती है जब हम English में लिखने की कोशिश करते हैं। तो जितना कॉन्फिडेंस तुम्हारा यहाँ पर है ना, उतना ही कॉन्फिडेंस हमें हमारा English लैंग्वेज में डेवलप करना है, और उसके लिए हमें हमारी ये वाली स्किल्स, अब देखो यहाँ से क्या हो रहा है, तुम्हें पता चल रहा है, अच्छा आफ्टर वर्क का मतलब क्या होता है, काम के बाद, मीटिंग का मतलब मिलना, ये सारी चीज़ें देखो तुम्हें यहाँ से पता चल रही हैं कि हाँ भाई इस वर्ड का मीनिंग ये होता है, इस वर्ड का मीनिंग ये होता है। तो यहाँ पे तुम्हारी जो वोकेबलरी है ना वो अच्छी होती जा रही है। अगर तुम यहाँ ध्यान दो, गौर करोगे चीज़ों पर, तो तुम्हें यहाँ पर चीज़ें समझ आएंगी कि इतना डिफिकल्ट नहीं है।
जब तुम यहाँ पर English से तुम्हें समझ आ, अच्छा ये वर्ड ये है, अच्छा ये वर्ड ये है, तो भाई हिंदी में दिक्कत नहीं आएगी, हिंदी से आराम से ट्रांसलेशन हो जाएगा। अच्छा हिंदी में ये लिखा है तो इसका English में तो ये होता है, बस तो तुम्हें वहाँ ये लिख देना है। और तुम्हारा सेंस देखना खुद ब खुद काम करेगा कि भाई नहीं यार ये थोड़ा ठीक नहीं लग रहा है, ये वर्ड इधर और ये वर्ड इधर कर देता हूँ तो थोड़ा ग्रामेटिकली करेक्ट हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से आ जाएंगी। अभी हम क्या कर रहे हैं, अभी हम present कंटिन्यूस में पढ़ रहे हैं। present कंटिन्यूस में इज एम आर की ध्यान रखना है और वर्ब की फोर्थ फॉर्म का ध्यान रखना है, है ना। तो यहाँ पे हम ऐसे ही कुछ और Lectures में क्या करेंगे, ऐसे ही पहले English to Hindi translation करेंगे ताकि हमें वर्ड समझ आ जाए, फॉर्म समझ आ जाए, वर्ब की फोर्थ फॉर्म में I N G लगता है तो वो कैसे समझ में आना चाहिए, है ना। जब ये सब हमें क्लियर हो जाएगा तो हम फिर क्या करेंगे, वापस Hindi to English translation करेंगे तीन चार लेक्चर में, और वैसे ही एक्सरसाइजेस करेंगे तो क्लियर हो जाएगा तुम्हें, ठीक है। अभी भी जो बच्चों को पिछले वाले टेंस में डाउट है, है ना, सिंपल present टेंस में डाउट है, आप पूछो। हम क्या करेंगे, जितने भी डाउट्स आएंगे ना बच्चों के, तो हम क्या करेंगे, एक क्लास ले लेंगे, एक क्लास लेके उसमें मैं तुम्हारे सारे डाउट्स क्लियर कर दूंगी सारे बच्चों के। और अगर छोटी मोटी चीज़ हुई तो मैं तुम्हें हाथों हाथ ही क्लियर कर दूंगी, ठीक है। तो तुम्हें पूछना है, तुम पूछोगे नहीं जब तक मुझे लगेगा तुम पढ़ नहीं रहे हो, है ना। तो तुम पूछो, जब तुम पढ़ोगे तभी मुझे पता चलेगा कि हाँ भाई बच्चा पूछ रहा है, इसने पढ़ा है, ठीक है। तो आज के लिए इतने सेंटेंसेस इनफ है, तो बस यहाँ ख़त्म करते हैं आज की क्लास। अब मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए this is Madiha Khan signing off right now. Bye bye and have a nice day.